Good morning dear students. Gayatri Vidya Mandir senior secondary school Sanchore के यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि हमारा जो अगला लेक्चर होगा उसमें हमारी जो टेक्स्ट बुक है रेनबो, जिससे आपके 25 मार्क्स के लिए क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, जिसका पहला लेसन मैंने आपसे कहा था जिसका टाइटल है वाटर, उसको हम आज रीड करेंगे, उसका हम अध्ययन करेंगे और उसका अध्ययन करने के बाद किस प्रकार से उसके क्वेश्चन जो हैं पुटअप होते हैं, उनके आंसर को किस प्रकार से लिखा जाएगा, हम उनको भी सीखेंगे। इससे पहले भी मैंने कुछ इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो होते हैं उनके बारे में आपको पहले से ही मैं डिस्कस कर चुका था और मैंने ये भी बताया था कि इन पॉइंट्स को आप अगर समझ लेते हैं तो आप ये मान सकते हैं कि आपका पूरा ही ये लेसन जो है इन्हीं पॉइंट्स के इर्द गिर्द घूमेगा। कोई भी स्टूडेंट्स जिसने इस वीडियो को देखने से पहले के अगर वो दो वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको एडवाइस है कि सबसे पहले आप उन वीडियोस को देख लें। तो हम इसको अब रीड करते हैं किस प्रकार से इसको, जो भी आपने इसका निश्चित रूप से वोकेबुलरी है वो निश्चित रूप से आपने याद कर लिया होगा। तो अब हम देखते हैं इसको। देखें स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं, पहले तो वाटर आपको कल भी बताया था कि जो इसका टाइटल है water, water is one of the most important part of human life, ठीक है ना। It is a essay written by Nobel Prize winner Professor Chandrasekhar Venkat Raman, C V Raman जिनको कहते हैं, and he expounded the theory called Raman effect. आपको पता होगा रमन इफेक्ट जो थ्योरी है वो उन्होंने ही प्रतिपादित की थी। आपको बता दें द एसे जो वाटर है is a genuine appeal for conservation of water. आप ये कहेंगे कि what is the purpose of this lesson, तो आपको पहले इसका जो उद्देश्य है वो क्लियर होना चाहिए। हमारा सॉरी इस लेसन को पढ़ने का जो उद्देश्य है या इसको अपने सिलेबस में जोड़े जाने का जो उद्देश्य है वो हमें पता होना चाहिए कि ये जो ऐसे वाटर है जो आपके सामने यहाँ पे इसका जो टाइटल दिखाई दे रहा है, ये वाटर जो है इज अ जेन्युइन अपील, एक वास्तविक एक अपील है, एक आग्रह है, एक निवेदन है फॉर कंजर्वेशन ऑफ वाटर, यानी पानी को कंजर्व करने का, पानी को संरक्षित करने के लिए for the welfare of India, किसके लिए? भारत के वेलफेयर के लिए, भारत के कल्याण के लिए, in particular as our agriculture. मुख्य रूप से हमारी जो एग्रीकल्चर है, आपको पता है वो agriculture is based on this natural resource के हमारी भारत की जो कृषि है और कृषि प्रधान देश है, अधिकांशतः कृषि की जाती है और कृषि जो है पूरी तरह से इस प्राकृतिक जो ये स्रोत है जल वर्षा का, उस पर पूरी तरह से निर्भर है। इसलिए इसमें आग्रह किया गया है, एक वास्तविक आग्रह है कि सभी लोग जो हैं वो पानी को कंजर्वेशन करें, पानी का संरक्षण करें। तो इससे संबंधित ये आपका एक टॉपिक है जिसको आज हम रीड करेंगे और उम्मीद करता हूँ आपने इसकी वोकैबुलरी जो है पहले से सीख ली होगी। तो हम देखते हैं कि इसका जो मीनिंग है, इसका जो अर्थ है वो क्या है। कहीं कहीं कुछ कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स जो आएंगे उनको मैं भी साथ साथ बताता चलूँगा। अपने पास आप एक कॉपी और पेन रख लें, जिससे कि कोई शब्द मैं अगर बताऊं आपको अगर कठिन लगता है तो आप उसको नोट डाउन कर लें। ठीक है, देखते हैं। Now let's begin students. Man has through the ages, मनुष्य ने थ्रू the edges, as आप जानते हैं कि जो एज होता है आप एज टाइम के लिए भी यूज करते हैं, एज उम्र के लिए तो होता ही है, एजेस यानी युग, आप इसको कह सकते हैं युग। कि man has through the ages sought in vain. Sought आपको बताना चाहूंगा, यहां देख सकते हैं आप, ये लिखा है सॉट। सॉट का तात्पर्य होता है चाहना या खोजना, जिसको आप सर्च भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? सर्च। ठीक है, सर्च। सॉट यानी सर्च करना या खोजना। तो देखें, man has through the ages के मनुष्य जो है युगों से सॉट यानी तलाशता रहा है, खोजता रहा है। इन वैन, इन वैन का तात्पर्य होता है, इन वैन मीन्स होता है व्यर्थ में। ठीक है ना, कि मनुष्य जो है वो व्यर्थ में ही सॉट यानी खोजता रहा है for an imaginary. Imaginary means होता है काल्पनिक, इमेजिनरी यानी काल्पनिक। और एलिक्सर मीन्स जो है वो आपको बताएं, एलिक्सर मीन्स होता है आपका अमृत। ठीक है ना, जिसको आप जिसको आप नेक्टर भी कह सकते हैं, नेक्टर। नेक्टर मीन्स भी अमृत होता है, आप इसको एम्ब्रोसिया भी कहते हैं। ठीक है ना, एम्ब्रोसिया। तो नेक्टर और एम्ब्रोसिया दोनों का तात्पर्य क्या है आपका? वो है अमृत। तो मनुष्य जो है, यहाँ पे देखते हैं कि man has through the ages, कि मनुष्य जो है वो युगों से सॉट यानी तलाशता रहा है, इन वैन यानी व्यर्थ में ही, फॉर एन इमेजिनरी यानी काल्पनिक, एलिक्सर यानी अमृत को, ऑफ लाइफ यानी जीवन के। तात्पर्य हुआ कि मनुष्य वर्षों से या युगों से व्यर्थ में ही जीवन के काल्पनिक अमृत को तलाशता रहा है। The divine Amrit, divine यानी दैवीय, दैवीय अमृत, ठीक है ना। किसको? ये ध्यान होगा कि समुद्र मंथन हुआ था और उससे एक जो है अमृत निकल करके आया था और व्यक्ति निरंतर जो है उसी अमृत की तलाश में है कि उसका एक घूंट मिल जाए और वो अमरता को प्राप्त हो जाए। लेकिन प्रोफेसर सी वी रमन जो हैं वो उस समुद्र मंथन से प्राप्त उस अमृत को अमृत नहीं यहाँ मान रहे हैं। उनके कहने का तात्पर्य है कि जो वास्तविक अमृत है वो तो हमारे बिल्कुल इर्द गिर्द हमारे आसपास है और वो है जल। तो इसका पहली लाइन का अर्थ आपको क्लियर हुआ होगा कि मनुष्य जो है थ्रू the edges यानी युगों से सॉट यानी खोजता रहा है, इन वैन यानी व्यर्थ में ही, फॉर एन इमेजिनरी यानी काल्पनिक, एलिक्सर यानी अमृत को, ऑफ लाइफ यानी जीवन के, क्या है वो? The divine अमृत यानी दैवीय अमृत। अ ड्रॉट ऑफ विच, एक शब्द यहाँ पे आया बच्चों, ड्रॉट, ठीक है। और ड्रॉट का तात्पर्य आप कह सकते हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ घूंट, ठीक है, या फिर उसकी एक बूंद भी कह सकते हो, ठीक है ना। अ ड्रॉट ऑफ विच, ये आप नोट करते चलना, अ ड्रॉट ऑफ विच, और ऐसा माना जाता है कि ड्रॉट यानी एक बूंद, एक घूंट, ऑफ विच यानी जिस अमृत का, वॉज थॉट, ये पैसे वॉज थॉट यानी सोचा जाता था, to confer immortality, confer immortality देख सकते हैं आप, कॉन्फेर का तात्पर्य यहाँ पे है प्रदान करना, यानी उस दैवी अमृत यानी समुद्र मंथन से प्राप्त जो अमृत हुआ है उसका एक घूंट, उसकी एक बूंद मानी जाती थी कि वो कॉन्फेर यानी प्रदान कर देगी। इमोर्टेलिटी मीन्स होता है अमरत्व यानी अमरता। ऐसा माना जाता था कि कोई भी व्यक्ति उसके एक घूंट को भी, उस अमृत के एक घूंट को अगर पी लेगा तो ऐसा माना जाता था कि उस दैवी अमृत का एक घूंट जो है वो इमोर्टेलिटी यानी अमरता प्रदान करने वाला होगा।
बट द ट्रू एलिक्सर, अब वो जो प्रोफेसर सी वी रमन कह रहे हैं, जो हमारे ऑथर हैं, वो कह रहे हैं बट यानी किंतु, द ट्रू एलिक्सर, ट्रू यानी वास्तविक, ट्रू यानी सच्चा, एलिक्सर यानी अमृत, ऑफ लाइफ यानी जीवन का, लाइज यानी, लाइज यानी पड़ा हुआ है, near to our hands, near यानी बिल्कुल नज़दीक, पास में, our hands यानी हमारे हाथों के। तो वास्तव में भी देखा जाए तो जल, because water is available everywhere, क्योंकि पानी की उपलब्धता हर जगह पे है, तो आप कह सकते हैं कि बहुत ही एक सुलभ चीज़ है जिसको हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो कह रहे हैं कि वो सच्चा अमृत नहीं है जिसको व्यक्ति ये समझता रहा है बरसों से कि वो अमरता प्रदान करने वाला होगा, वो समुद्र मंथन से जो प्राप्त हुआ है वो आपका सच्चा अमृत नहीं है। अगर देखा जाए तो आपका सच्चा अमृत जो है आपके हाथों के बिल्कुल नज़दीक पड़ा हुआ है, लाइज यानी पड़ा है, नियर टू our hands. क्यों पड़ा है? फॉर यानी क्योंकि it is the commonest, commonest यानी सबसे ज़्यादा आसानी से प्राप्त किया जा सकने वाला, सबसे ज़्यादा सुलभ ऑफ ऑल लिक्विड्स, क्योंकि जितने भी ये आपके तरल पदार्थ हैं उन सभी तरल पदार्थों में सबसे ज़्यादा सुलभ और सबसे ज़्यादा आसानी से प्राप्त किया जा सकने वाला आपका जो लिक्विड है वो क्या है? प्लेन वाटर। क्या है बच्चों? वो आपका प्लेन वाटर है। प्लेन वाटर यानी सादा जल, जो कि हर जगह बिल्कुल उपलब्ध होता है। तो ये आपके यहाँ तक जो तीन लाइन्स हैं इनका अर्थ आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। एक बार पुनः आपको बताना चाहूँगा, वो ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मनुष्य जो है युगों से लगातार कई वर्षों से वो उस जो काल्पनिक अमृत है उसकी खोज करता रहा है, और अगर देखा जाए तो सबसे सच्चा अमृत जो है वो तो हमारे हाथों के बिल्कुल नज़दीक हमारे पास में ही है, और वो कौन सा है? वो है आपका प्लेन वाटर। ठीक है ना। अब देखते हैं आगे। I remember, मुझे याद है, वन डे यानी एक दिन, ये खुद कह रहा है वो, I remember मुझे याद है, वन डे यानी एक दिन, मैं स्टैंडिंग यानी खड़ा हुआ था, ऑन the line यानी एक ऐसे स्थान पर, एक ऐसी रेखा पर, विच सेपरेट्स, सेपरेट का मतलब क्या होता है? सेपरेट का तात्पर्य होता है विभाजित करना, ठीक है ना। जैसे इस प्रकार से ये लाइन कर दी तो ये ऊपर के हिस्से को और नीचे के हिस्से को क्या कर रही है? अलग कर रही है, बांट रही है, विभाजित कर रही है। तो कह रहे मुझे याद है एक दिन मैं एक ऐसे स्थान पर खड़ा था विच सेपरेट्स यानी जो सेपरेट यानी अलग करती है, the Libyan desert यानी लीबिया का जो डेजर्ट मीन्स होता है, डेजर्ट मीन्स होता है आपका मरुस्थल या रेगिस्तान कह सकते हैं, ठीक है ना।
मरुस्थल। जो लीबिया के मरुस्थल को from the valley of the Nile in Egypt, ये जो नाइल यानी जो कि नील नदी है, और आपको बच्चों में बता दूँ ये जो इजिप्ट इंग्लिश में कहते हैं और इसे हिंदी में आप क्या कहते हैं, इसे कहते हैं मिस्र, ठीक है ना। जो मिस्र है उसे हम क्या बोलते हैं, इजिप्ट बोलते हैं। तो कह रहा मुझे याद है कि एक दिन मैं एक ऐसे स्थान पर खड़ा था जो स्थान या जो रेखा सेपरेट यानी विभाजित करती है the Libyan desert यानी लीबिया के मरुस्थल को from the valley of the Nile, किससे, वैली ऑफ the नील यानी जो नील नदी की आपकी घाटी है उस घाटी से उसको बिल्कुल अलग करती है। ऑन वन साइड, मैंने देखा कि ऑन वन साइड यानी एक तरफ वॉज विजुअल यानी दिखाई दे रहा था अ सी यानी समुद्र ऑफ ब्लोइंग सैंड। अब ब्लोइंग सैंड भी हम देख लेते हैं क्या है, ब्लोइंग सैंड। ब्लोइंग सैंड यानी लहराता हुआ रेत का समंदर, क्योंकि रेगिस्तान था, मरुस्थल था, लहराता हुआ रेत का समंदर। तो मैं एक ऐसे स्थान पर खड़ा था जो स्थान लीबिया के मरुस्थल को from the valley of the Nile in Egypt यानी मिस्र में जो नील नदी की वैली, वैली मीन्स होती है घाटी, मैं एक ऐसे स्थान पर खड़ा था जो स्थान या जो रेखा उस लीबिया के मरुस्थल को नील नदी की घाटी से अलग करती है। लीबिया का एक तरफ क्या था, मरुस्थल था, ठीक है ना, तो मरुस्थल यानी रेगिस्तान होता जहाँ पे कुछ भी नहीं था, और एक तरफ नील नदी की घाटी थी, और जहाँ पे भी नदियाँ होती हैं, जो नदी की घाटियाँ होती हैं, वहाँ पे आपकी जो बहुत ही फर्टाइल जो सॉइल होती है, जो उपजाऊ मिट्टी होती है, वो पाई जाती है, तो वहाँ पे सभी हरा भरा होता है, फसल होती है, ठीक है ना। तो एक मैं एक ऐसे स्थान पर खड़ा था जो लीबिया के मरुस्थल को उस नील नदी की घाटी से अलग करती थी। ऑन वन साइड मैंने क्या देखा कि एक तरफ तो विजुअल यानी दिखाई दे रहा था सी यानी सी ऑफ ब्लोइंग सैंड यानी लहराता हुआ रेत का समंदर, ब्लोइंग सैंड, सैंड यानी रेत का। विदाउट अ स्पेक, स्पेक का तात्पर्य क्या है, स्पेक भी हम देख लेते हैं। स्पेक का तात्पर्य है चिन्ह या कोई भी निशान, ठीक है, देखें without a speck of green, ठीक है ना, जहाँ पे केवल लहराता हुआ रेत का समंदर था, विदाउट अ स्पेक यानी एक भी निशान नहीं था, ग्रीन यानी हरियाली का, और ए सिंगल लिविंग थिंग और ना ही कोई भी जीवित प्राणी था, एनीवेयर कहीं भी विजिबल ऑन it, यानी उस पूरे रेगिस्तान पे ना तो हरियाली का नामो निशान था और ना ही किसी भी प्रकार का जीवन दिखाई दे रहा था, कोई भी जीव जंतु या प्राणी वहाँ पे नजर नहीं आ रहा था। एक तरफ जहाँ, किस तरफ, लीबिया के मरुस्थल की तरफ। On the other side, on the other side, और दूसरी तरफ ले यानी फैला हुआ था, ले यानी फैला हुआ था, सॉरी, वन ऑफ द ग्रीनेस्ट, दूसरी तरफ फैला हुआ था वन ऑफ द ग्रीनेस्ट यानी one of the greenest, greenest यानी सबसे ज्यादा हरा भरा, ग्रीनेस्ट यानी ये जो ग्रीन है, ग्रीन आप जानते ही हैं, हरा भरा, मोस्ट फर्टाइल, फर्टाइल आपको मैंने बताया भी है और कल भी बताया था, फिर बता रहा हूँ। फर्टाइल का तात्पर्य होता है उपजाऊ, फर्टाइल यानी उपजाऊ होता है, ठीक है। तो दूसरी तरफ ले यानी फैला हुआ था वन ऑफ द ग्रीनेस्ट यानी सबसे ज्यादा हरा भरा, सबसे ज्यादा हरे भरे, मोस्ट फर्टाइल यानी सबसे ज्यादा उपजाऊ, एंड डेंसली यानी सबसे ज्यादा सघन या घने, पॉपुलेटेड यानी जनसंख्या से भरे हुए एरिया यानी क्षेत्रों में से एक क्षेत्र था, टू बी फाउंड एनीवेयर जो कहीं भी पाया जाता है, ऑन दी अर्थ यानी पृथ्वी पर, teeming with life and vegetation. Teeming with यानी टीमिंग विद का तात्पर्य होता है, टीमिंग विद का तात्पर्य होता है भरपूर, और डेंसली का तात्पर्य आपका क्या होता है, घने रूप से, ठीक है। देखते बच्चों, तो कह रहा ऑन दी अदर साइड, एक तरफ तो मैंने रेगिस्तान देखा था जहाँ पे रेत का लहराता हुआ समंदर था, जहाँ पे हरियाली का कोई भी नामो निशान नहीं था, जहाँ पे जीवन का कोई भी निशान नहीं था, और ऑन दी अदर साइड दूसरी तरफ मैंने देखा था वन ऑफ द ग्रीनेस्ट यानी इस पृथ्वी के सबसे ज़्यादा हरे भरे, सबसे ज़्यादा फर्टाइल यानी उपजाऊ, सबसे ज़्यादा सघन पॉपुलेटेड यानी जनसंख्या से भरे हुए एरियाज यानी क्षेत्रों में से एक क्षेत्र मैंने देखा था जो टू बी फाउंड एनीवेयर, जो कहीं भी पाया जाता है ऑन दी अर्थ यानी पृथ्वी पर, जो कहीं भी पृथ्वी पर पाया जाता है, जो टीमिंग विद यानी भरपूरता, लाइफ यानी जीवन से, और वेजिटेशन यानी वनस्पति से, ठीक है। मतलब पृथ्वी पर कहीं भी पाए जाने वाला, क्योंकि पृथ्वी में रेगिस्तान की तुलना में अगर देखा जाए तो जो जनसंख्या है, जो हरियाली है, जो हर एक जगह कहीं भी पाई जाती है, बिल्कुल उसी प्रकार का मैंने दृश्य जो है वो दूसरी तरफ देखा था, जो कि जीवन और हरियाली से, वनस्पति से भरा हुआ एक सघन क्षेत्र था। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जो है बच्चों बन जाता है, आपको बताना चाहूंगा कि what made the wonderful difference between the Libyan desert and the valley of the Nile. कि एक तरफ तो जो, अ, लिबियन डेजर्ट है, आपने यहाँ पे देखा ये जो था लीबिया डेजर्ट, और एक तरफ आपने देखा वैली ऑफ द नाइल, इसमें कौन सी चीज़ है जो ये वंडरफुल डिफरेंस जो है वो बनाती है, कि किसके कारण जो है वो अंतर उसमें बन रहा था। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि एक तरफ तो presence of the respective presence and absence of the water, यानी एक तरफ तो पानी की उपस्थिति थी और एक तरफ पानी की अनुपस्थिति थी, ठीक है ना। इसी कारण था क्योंकि एक तरफ तो पानी था लेकिन एक तरफ पानी नहीं था, तो इस कारण से आपका ये जो अंतर है वो बन रहा है कि एक तरफ तो ये लीबिया का मरुस्थल जहाँ पे कोई भी नाम निशान हरियाली का नहीं था, जीवन का नहीं था, और दूसरी तरफ देखा जाए तो वो बहुत ज़्यादा one of the greenest most fertile densely populated area to be found anywhere on the earth teeming with life and vegetation. ये आपका जो क्वेश्चन बनता है क्वेश्चन आपका ये बनता है कि what made the wonderful difference between the Libyan desert and the valley of the Nile, तो उसका आंसर आपका यही हो जाता है, ठीक है। The wonderful difference between the Libyan desert and the valley of the Nile was, ये तो आपका वहीं से लिख दोगे क्वेश्चन से, because the respective absence and presence of the water. Okay, ये है, आप इसको पढ़ भी सकते हैं अपनी बुक में खोजना। मैं, हम, अ, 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 जब इसका लेसन पूरा होगा तो इसके क्वेश्चन आंसर पे डिस्कस करेंगे। अब देखते हैं आगे।